क्यों सिर्फ मेरी मां है वो तिरी मां नहीं है अरे पिछले महीने भी वो मेरे साथ चार दिन जादा रही है और इस बढ़ तिरी बारी आई तो तु उन्हें नहीं नहीं आया और तो और बिना बताय ट्रिप पे निकल गया है तो और क्या करता मैं तुम बोलो ना हमें भी तो कर जाना था ना अरे भाई तुझे पता था कि हमें वेकेशन पर जाना है हमारी टिकेट्स अल्ड़ी बुक्त हैं मैं उन्हें विदाश्रम पर छोड़क आया हूं कुई उंको सड़क पर ही छोड़ा है मैंने वहां कम से कम वो अराम से तो रहेंगी अब अब तुब आपस आय तुझे क्या परवा पड़ी है जिले तो तुझे तरी बीभी जादा इंपॉर्टन थे तुमा की सिवस रना करेगा अब तुझे जय यदात में तो पूरा इससा चाहिए So then I'll see in the court of law. You just wait and watch. Thank you uncle. आपने time निकाला. No, no, बैटा तो निकाल नहीं था. But what kind of talk? अंकल मेरे भाई ने सारी हदे पार कर दिया और मैं चाहता हूं कि आप फैसला होकर रहे हैं अब आप बस केस की तयारी करें मैं चाहता हूं कि आप उसके खिलाफ एक स्ट्रॉंग सा केस बनाओ and we'll see him in court पुत्तल विज्जे तुबा लुश्जे तुम दोनों लड़ो मत तुम दोनों सो जाना मैं सो जाओंगा नीचे गद्धा लगा कर दोनों बहुष राती हैं एक सेकिंड भी मेरा पीछा नहीं छोड़ते तुम कल सो है थे न गोल्डी बेटा आज भाया की टरन है ओक्य करौ के दिए तै करें के दि एंगा तुमिस फ्रेंड ना वंगो Clay A's से बुरा मां जाएंगे यह यह वोरे के पाइं हेल वर्ण अच्छा मांग तुम ही सो जाつ नियुजे लिए के लिए आप दुम यह दो enemy करते हैं बिल्कुल ठीक का अपने अंकल इन दोनों की ना जान बस्ती आपस में और अपनी मा को तो ये एक पल क्ले भी नि छोड़ते हैं बाप पर जो गये है बेटा जब तू और तेरा भाई छोटे छोटे थे ना मैं तब से इस घर में आ रहा हूं सारे लीगल केसे में मैं झाने के लिए साथ में सोने के लिए साथ में जाने के लिए मेः माँ.. मेरी माँ.. मेरी माँ किया करते थे तुम दोग सबिगता आप अई लग रहा है कि बड़े होकर कई तुम दोनों को विरुधार्ष्रम ना छोड़ा है अब यह पूछ रहा है तो बताना दो पड़ेगा है ना बेटा विरुधार्ष्रम ना ओल्डेज होम को बोलते है जहा ओल्ड पीपर रहते हैं जैसे दादा-दादी जब छोटे छोटे बच्चे होते ना आपकी तरह जो पहले तो करते हैं मेरी माँ मेरी माँ लेकिन बड़े होके शुरू हो जाते हैं तेरी माँ तेरी माँ और जब वो बच्चे तेरी माँ तेरी माँ करते हैं फिर वो अपने ममी पापा को ओल्डेज होम यानि कि व्रुदाश्रम में छोड़ाते हैं फिर वो अपनी मम्मी पापा से अलग रहते हैं खुशी खुशी मैं पापा मुमा बहां तो हमें के बगार फिल्कुल नहीं रह सकता कोई बात निकोली हम बड़े होकर ओले जून के पास ही गड़ेंगे जहां हम मम्मी पापा से जली जली मिलने आ सकेंगे बेटा देखा चक्कर ऐसे ही गूंता है मुझे एक बात नहीं समझ आती ये बच्चे जब बड़े हो जाते हैं तो अपने उस आदत को क्यों भूल जाते हैं मेरी माँ मेरी माँ मेरी माँ करने की और तेरी माँ तेरी माँ शुरू कर देते हैं जब बच्चे छोटे होते हैं तो माबाप कितनी सेक्रिफाइस करते हैं बड़े होकर जब तुम्हारे सेक्रिफाइस करने के बारी आती है तो पीछे क्यों अट जाते हो समझ में नहीं आता मुझे सॉरी मैं क्यों आपके परसनल मामने में बोल रहा हूँ ये वकालत नामा साइन कर दो नहीं अंकल जी हमें कोई केस नहीं करना विज़ अभी चलो अभी के अभी मा को वापिस लेकर आएंगे बच्चे जो देखते हैं वही सीखते हैं हमारे बच्चे बड़े होकर तेरी मा तेरी मा कभी नहीं करेंगे तुम ठीक कह रहे हो प्रेडना जाने आन जाने में जो हमसे गलतियां हुई है वो मारे बच्चे नहीं धोराएंगे वी लेंड वापिस लेकर आएंगे चलो माभाब कैसे भी हो उनका ध्यान देना आपका फर्ज है वो कितनी मेहनत से आपको पाल कर बढ़े करते हैं आप जब बच्चे होते हैं तो पूरी जिद करते हैं मुझे ये ले दो मुझे वो ले दो चिट-चिड़ापन भी आप दिखाते हो और जब आपके माभाग बज़ूर्ग होते हैं तो ओल्ड एज के कारण वो भी बच्चे बन जाते हैं उनकी जिद्धें आपको क्यों बुरी लगती है उनकी डिमांड्स आपको क्यों अजीव लगती है अरे अब आपकी बारिया है तो आप ध्यान दोना एक बात नहीं समझ आई मुझे कि एक माह के चार बच्चे भी होना बड़े हराम से उन्हें पाल लेती है पर लानत है उन चार बच्चों पर जो मिल कर भी एक माह को नहीं सभाल सकते